दोस्तो आज मैं दिखाने जा रहा हूँ चोरों की छोत बहुत ही शानदार नजारा दिखता है यहाँ और यह एसी जगह है जहाँ पानी कभी खतम होने का नाम नहीं डेता है इतना पानी हमेशा यहाँ बहता ही रहता है और एक बहुत ही खूपसूरत जरने के रूप में पहाडों के बीच में बना हुआ यह मंदीर छोटा सा है लेकिन इसकी बहुत ही ख्याती प्राप्त हैं छोत माता का मंदीर और आप देख रहे हैं जैसे की मैं दिखा रहा हूँ इस जरने को यहाँ बारिस में बहुती शानदार और खूपसूरत जरने के रूप में देखा जाता है और देख रहे हैं होंगे आप जैसा की देखी मेरे पीछे यह मेरे पीछे बहुती सुन्दर जरना है यह पानी बेता हुआ कल कल करते हुए जरने जरनों की आवाज आपको साब सुनाई देगी बहुती अच्छा जरना बहुती गहराई से बना हुआ पहाड़ी स्थल शानदार तरीके से पहाड़ों के बीच में बना यह मंदिर चोरों की छोट का बहुती फेमस और ख्यती प्राप्त मंदिर है आप देख रहे होंगे जिसा की मैं दिखा रहा हुँ मेरे पीचे बहुती सामने में पूरा लंबा चोड़ा एक नाला है पहाड़ी के बीच में जो दर्शकों को निच से बहुती शानदार नजरा दिखाई देता है बारिस के दिनों में और जब कभी आपको मोका मिले तो इस मंदिर को आए और यहां का नजरा देखे एक बार अच्छा सुन्दर नजरा दिखने को मिलेगा आपको और यह हमारे दोस्त गण जो यहां पाटी लेके आए हैं इस मंदिर पर वो बहुत अच्छी शांदार पाटी यहां करते हैं रहते हैं तो आज हमें इसे देखने का लाप प्राप्त हुआ देखो यह हमारे मित्र मनोज जी और टुफान मनोज कुमार और यह एक एक बोतल पिके खड़े हैं और बन्वारी और इसी के साथ समापती इस वीडियो थी बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करें और शेयर करें सब्सक्राइब करें सब भाग जाए सब्सक्राइब